मद्यप्रदेश के रिवा के फास्ट बॉलर 26 साल के कुलदीब सेन दुबई में होने जा रहे एसिया कप में खेलेंगे उसका सिलेक्षन इंडियन क्रिकेट टीम के 18 सदस्य टीम में हुआ है 22 अगस्त की राद भारती टीम के मुख्य सिलेक्टर चेतन सर्मा का कुलदीब को कॉल आया उन्होंने कुलदीब को मुंबई पहुशने के लिए कहा बुद्वार राद टीम दुबई के लिए रवाना भी हो गई क्रिकेट का एसिया कब 27 अगस्त से 11 सितंबर के बीच दुबई में खेला जाएगा कुलदीब सेन के कोच एरिल एंथोनी ने बताया कि 18 सदस्य टीम में बैक अप खिलाडी स्टैंड बाई के रूप में स्ट्रेयस एयर, दीपक चाहर और अच्छर पटेल का चयन हुआ है चोट के कारण दीपक चाहर को ड्रॉप किया गया है उनकी जगे कुलदीब सेन को चुना गया है छोटे भाई जगदीब सेन ने बताया कि 22 अगस्त की दोपहर कई बार BCCI की ओर से कॉल आया पासपोर्ट आदि मागा गया साम तक UAE का वीजा मिलने के बाद मुक्य सिलेक्टर शेतन सर्मा का कॉल आया उन्होंने 18 सदस्य टीम में सामिल होने की पुष्टी की इसके बाद 23 अगस्त की सुबह 9 बजे कुल दीब सेन प्रयाग राज के रिए रवाना हो गए दोपहर 2 बज कर 30 मिनट पर प्रयाग राज से मुंबई की फ्लाइट मिडी साम 5 बजे मुंबई पहुँचे राद तक BCCI कैंप आफिस पहुँचकर टीम से जुड़ गये कुल दीब सेन का जन्म 28 अक्टूबर 1906 को रिवा के ग्राम हरिहरपुर में हुआ था पिता रामपाल सेन की सिर्मोर्च और राहे पर सैलून सौप है तीन भाईयों में सबसे बड़े कुल दीब क्रिकेटर हैं दूसरे नमबर के भाई राजदीब सेन का हाल में मदप्रदेश पुलिस में चयान हुआ है तीसरे नमबर के जगदीब सेन कोचिंग चलाते हैं प्रतियोगी परिक्षा की तयारी भी कर रहे हैं आईपील के कई मैचों में कुल दीब ने 149 किलो मीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बॉलिंग कर चुके हैं कुल दीब कमजोर आर्थिक परिस्तितियों के वाबजू 13 साल की उम्र से क्रिकेट खेल रहे हैं कोज एरिल एंथोनी ने क्रिकेट की बारी कियां सिखाई घरेलू क्रिकेट और रंजी में सांदार प्रदर्शन के कारण राजस्थान रॉयल्स टीम ने IPL में 20 लाक रुपए पर खरीदा था IPL के कई मैचों में अच्छी गेंदबाजी के दम पर चैन करताओं को प्रभावित किया ऐसे में भारती टीम में स्टैंडबाई के रूप में सामिल हुए हैं